So hello and good evening everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। Let's start our class. फटाफट से केवल पांच सेकंड का टाइम लगेगा आप लोगों को लाइक करने में, जल्दी से इसे एक बार लाइक कर दीजिए। चलिए कम ऑन। इट हैपेंड, यानी ये जो घटना है ये घटना कब घटित हुई? तो it had happened when I was ten और इलेवन ईयर्स ओल्ड। ये घटना तब घटित हुई जब मैं दस या ग्यारह वर्ष का था। I had decided, मैंने तय किया था, मैंने निश्चित किया था। क्या निश्चित किया था? तो मैंने ये निश्चित किया था टू लर्न टू स्विम, कि मैं तैरना सीखूंगा। क्या सीखूंगा मैं? तैरना सीखूंगा, लर्न करूंगा। देयर वाज अ पूल, वहां पर एक पूल था। पूल को वैसे हिंदी में कहते हैं तरणताल, और मुझे ये बात, ये शब्द मुझे बचपन से एट्थ, नाइन टेंथ क्लास से याद है, क्योंकि हमारे यहां पर अजमेर में लोकल एक पूल था, उस पूल का नाम ही तरणताल था। मुझे बहुत बाद में पता, मुझे लगा कि इसका नाम है तरणताल, बाद में पता चला स्विमिंग पूल का हिंदी नाम ही तरणताल होता है। <laughs> ठीक है, तो एक पूल था, एक देयर वाज अ पूल, एक पूल था, एक तरणताल था। At the Y M C A, Y M C A के पास में, इन याकिमा। याकिमा क्या है? एक नदी का नाम है। तो याकिमा नदी जो है वहां पर एक वाई एम सी ए पूल था। दैट ऑफर्ड, जो आपके सामने प्रस्तुत करता था एग्जैक्टली द अपॉर्चुनिटी। एग्जैक्टली का मतलब यथावत, जैसा अवसर आपको चाहिए, जैसी अपॉर्चुनिटी आपको चाहिए, बिल्कुल वैसा अवसर या वैसी अपॉर्चुनिटी वो आपको देता था। The Yakima river was treacherous, यानी कि बहुत ही जोखिम भरी, बहुत ही खतरनाक, बहुत ही डेंजरस नदी थी। याकिमा नदी जो है वो कैसी थी? बहुत ही खतरनाक या बहुत ही डेंजरस नदी थी। Himanshu, I am so sorry मेरे बच्चे, सुबह मैं सोता हूँ, लेट उठता हूँ, ठीक है, बहुत लेट उठता हूँ <laughs> क्योंकि रात को मैं बहुत लेट सोता हूँ, अगले दिन की पूरी तैयारी वैयारी करके फिर सोता हूँ मैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं याकिमा नदी के बारे में। तो याकिमा नदी जो है बहुत ही जोखिम भरी खतरनाक नदी थी। मदर कॉन्टिन्यूअली, मेरी माताजी जो है लगातार या बार बार वॉर्न्ड अगेंस्ट इट, यानी कि वो बार बार या लगातार मेरी माँ जो है मुझे मना करती रहती थी, चेतावनी देती रहती थी। किस चीज के लिए? कि भैया याकिमा नदी पर नहीं जाना। बार बार लगातार उसके विरुद्ध, उसके खिलाफ, अगेंस्ट का मतलब क्या होता है? किसी चीज के विरुद्ध या किसी चीज के खिलाफ चेतावनी देती रहती थी। And kept fresh in my mind, और इस चीज को ताजा बनाए रखती थी मेरे दिमाग में। The details of each drowning in the river, प्रत्येक ड्राउनिंग, ड्राउनिंग मतलब डूबना, जितने भी लोग डूबते थे हर आदमी के डूबते बता दे, आज याकिमा में एक और गया, <laughs> एक और टपका, एक और गया भाई, ठीक है। तो याकिमा से क्या करना, दूर रहना। फिर कुछ दिन बाद कोई हादसा हो जाता, कोई नदी में डूब के मर जाता, फिर माँ आती पास में, बेटा आज देखो एक आदमी था, चलता हुआ जा रहा था, जाते जाते उसे लगा कि मैं बहुत बढ़िया तैराक हूं, जाकर के याकिमा में कूदा, फिर आठ दस लोग कूदे, उसको निकाल के लाए, ठीक है, क्योंकि वो खुद निकलने लायक रहा नहीं। तो हर एक ऐसी दुर्घटना, हर एक ऐसा एक्सीडेंट जो याकिमा नदी में होता था, मेरी माँ लगातार उसकी डिटेल्स बता करके हर डूबने वाली बात को मेरे दिमाग में तरोताजा रखने का काम करती थी। बोलो हाँ कि ना? But the Y M C A pool, लेकिन ये जो Y M C A pool है वॉज सेफ, यानी कि ये क्या था, ये एक सुरक्षित स्थान था, ये पूरी तरीके से सुरक्षित था। It was only two और three feet deep at the shallow end and while it was nine feet deep at the other. तो यहां पर मैंने कल भी बताया था कि ये न-, ये जो स्विमिंग पूल है ये कैसे बना हुआ है, ये ऐसे बना हुआ है कि अगर यहां से हम देखें तो दो या तीन फीट की ही यहां पर आपको क्या दिखाई देगी, गहराई दिखाई देगी। वहीं पर आप इस स्थान की बात करोगे तो ये नाइन फीट तक गहरा है। कितना फीट गहरा है? नाइन फीट तक गहरा है। तो शुरुआती जो समय, उथला जो छोर है, पहला ये जो छोर है, पहला जो एंड है, ये केवल और केवल कितना है, शैलो सा है, मतलब बहुत कम पानी है यहां पर, दो या तीन फीट ही गहरा है। And while it was nine feet deep at the other, और दूसरे छोर की अगर आप बात करेंगे तो ये कितना गहरा है, ये नौ फीट गहरा है। The drop was gradual, gradual का मतलब है गहराई जो है वह धीरे धीरे बढ़ती है। ये देखो ये ग्रेजुअल कहलाएगा, ये धीरे धीरे इसकी गहराई बढ़ती जा रही है। राइट और रॉन्ग? अरे क्लियर है क्या यहां तक का? स्विमिंग पूल की स्थिति समझ में आई या नहीं आई? अरे क्लियर है क्या बच्चा लोग? क्लियर? याकिमा नदी, उसके पास में Y M C A pool, mummy mummy है, mom is being mom, <laughs> mummy बार बार चेतावनी दे रही है, देख याकिमा मत जाना, लोग डूबते हैं मरते हैं, जैसे कोई डूब के मरे वापस आकर के बताए ऐसा ऐसा हो गया था तेरे को पता है, ताकि याद ताजा रहे, भूल ना जाए बच्चा के भाई दस ग्यारह साल का बच्चा है तो भूल ना जाए कहीं कि वो खतरनाक नदी है वहां नहीं जाना। लेकिन वाई एम सी ए पूल जो है एक सुरक्षित स्थान है, वहां तैरना सीखा जा सकता है। उसका एक छोर जो है मात्र दो या तीन फीट गहरा है और दूसरा जो छोर है वो मात्र नौ फीट गहरा है। हालांकि दूसरे वाले छोर के लिए मात्र नहीं कहना चाहिए, मैं खुद छह फीट का हूं तो मेरे से तीन फीट ऊपर है, ठीक है। तो ड्रॉप जो है वो धीरे धीरे गहराई बढ़ती है। I got a pair of water wings. Water wings देखो ऐसे होते हैं, ये देखो इनके अंदर ये जो गुब्बारे ऐसे दिखाई दे रहे हैं ना, ये देखो गले पे जो भी बांध रखा है टायर जैसा, ठीक है। ये जो है ये वन एंड टू, इसको हटा दो, ये दोनों क्या कहलाते हैं, वाटर विंग्स कहलाते हैं। इनमें क्या होता है, ये प्लास्टिक के बने हुए गोल से होते हैं, इसके अंदर ऐसे मुंह से हवा भर लो और यहां पर पहन लो बाजुओं पे, ठीक है। जैसा राजस्थान में कहते हैं ना बाजू बंद पहनना, तो बाजू ये होती है, यहां पर उसको पहन लो। अब आप क्या होगा, जैसे पानी में गिरोगे तो आपको इन दोनों जगह से वो पानी, अ, जो हवा है वो आपको ऊपर उठाए रखेगी। वाटर विंग्स जो है आपको डूबने नहीं देंगे कभी भी। तो वाटर विंग्स I got, यानी कि मैं ले आया, मैंने प्राप्त कर लिया जल पंख।
<laughs> वाटर विंग्स, तो वाटर विंग्स का एक जोड़ा मैं अपने लिए ले आया and went to the pool, और पूल पे चला गया। I hated to walk naked, और वहाँ नंगा या वस्त्रहीन होकर चलना मुझे बहुत ही घृणित कार्य लगता था, मुझे बहुत ही घृणा थी, नफरत थी कि मैं बिना कपड़ों के वहाँ पर मुझे चल के जाना पड़ता था। इनटू इट, इट किसके लिए कहा गया? स्विमिंग पूल में। And show my skinny legs, skinny वो कहा जाता है पतले दुबले, और मुझे अपने पतले दुबले पैर वहाँ पर दिखाने पड़ते थे। बट I subdued, subdued का मतलब क्या है? मैंने नियंत्रित किया, मैंने कंट्रोल किया। अच्छा वैसे नियंत्रित करना लिखा हुआ है, सबड्यूड का मतलब मैंने कंट्रोल किया, मैंने अपने इस शर्म को, अपने इस भाव को कि यार मैं पतला दुबला हूँ, बिना कपड़ों के जाऊँगा लोग मेरे पे हंसेंगे, तो ये जो एक असहज भावना मेरे मन में थी, मैंने इस भाव को नियंत्रित किया, मैंने इस भाव को क्या किया, कंट्रोल किया पूरी तरीके से। और कंट्रोल करने के बाद माय प्राइड, प्राइड मतलब आत्मसम्मान को, एंड डिड इट, और मैंने ये कर दिया। कर दिया मतलब मैं बिना कपड़ों के या कम कपड़े पहन करके भी मैं उस स्विमिंग पूल में चला जाता था नहाने के लिए। मैं अपने आत्मसम्मान को ताक में रख के नहाने के लिए वहाँ, तैराकी सीखने के लिए वहाँ जाता था। फ्रॉम द बिगिनिंग, शुरुआत से ही, हाउएवर जैसे तैसे, I had an aversion to the water. अब यहाँ पर यह बताएँगे कि ऐसा क्या हुआ कि इन्हें तैराकी से डर लगता था और इन्हें तैराकी सीखने अलग से जाना पड़ा। उसका कारण अब स्पष्ट होगा, ठीक है। कहानी ऐसे नहीं चल रही है कि पहले बचपन की घटना बताई फिर 11 साल वाली उम्र की बता रहे, नहीं, पहले 11 साल वाली उम्र की घटना बताई है, अब पिछली घटना बताई जा रही है, ठीक है। तो आई हैड एन एवर्जन, मेरे मन में हमेशा से एक अरुचि की भावना थी, मुझे कभी भी अच्छा नहीं लगता था पानी के बारे में। When I was in it, जब कभी मैं पानी में होता था। दिस स्टार्टेड, और ये पानी को लेकर जो एवर्जन है, जो अरुचि है, जो डर है, जो भय है, ये कब शुरू हुआ? व्हेन आई वाज 3 और 4 इयर्स ओल्ड, जब मैं 3 या 4 वर्ष का था। Father took me to the beach और बीच इन कैलिफोर्निया, और मेरे पिताजी मुझे लेकर के गए थे कहाँ? समुद्र तट पर, कैलिफोर्निया के समुद्र तट पर। हम लोग सामान्यतः लोग क्या होता है, मैं आपको बताऊँ, विदेशों में सामान्यतः लोग, अ, अपनी छुट्टियाँ जो होती है, वेकेशन जो होती है, जैसे हम लोग अपनी छुट्टियाँ कहाँ बिताते हैं? नानी के चले गए, दादा दादी के चले गए, मामा मामी के चले गए, बुआ फूफा के चले गए, अपनी छुट्टियाँ ऐसे बीतती है। <laughs> ये, अ, निशानी है इस बात की कि आपका परिवार जो है वो निम्न या मध्यम गरीब वर्ग से आता है, मध्यम वर्ग से आता है। या तो निम्न मध्यम वर्ग से आप बिलोंग करते हैं या मध्यम मध्यम वर्ग से आप बिलोंग करते हैं, अगर आपकी छुट्टियाँ ऐसी बीत रही है तो ये बात मान के चलो, क्योंकि इस कंडीशन में पेरेंट्स पैसा नहीं खर्च करना चाहते एक, वो इतना ही पैसा खर्च करना चाहते हैं कि ट्रेन में कि बस में बच्चा किसी तरीके से नाना नानी के पहुंच जाए, मामा मामी के पहुंच जाए, बुआ फूफा के पहुंच जाए, चाचा ताऊ के पहुंच जाए, दस पंद्रह दिन वहां आराम से रिलैक्स करे, मस्ती मारे, जो करना है करे और वापस घर आ जाए। <laughs> ठीक है, आपकी छुट्टियां ऐसी बीत रही है, इसका मतलब आपकी स्थिति मेरे जैसी ही है, <laughs> मुझसे बेहतर स्थिति में नहीं हो आप, <laughs> क्योंकि मेरी भी बचपन में छुट्टियां ऐसे ही बीतती थी। मेरा गांव एक जगह, मैं रहता शहर में था, गांव मेरा जो पर्सनल खुद का गांव है वो एक जगह था, मेरा ननिहाल एक जगह था, प्लस मेरे मामा एक जगह रहते थे, मेरी मौसी अलग जगह रहती थी। तो दो महीने के राउंड, दो महीने के चक्कर लगते थे, दस पंद्रह दिन यहाँ, फिर दस पंद्रह दिन वहाँ, फिर दस पंद्रह दिन वहाँ। दो महीने छुट्टी के बीते, पंद्रह दिन पहले आ जाओ भैया, पेन घसना है, होमवर्क करना है सारा आपकी गर्मियों की छुट्टियों का। वही चीज जीवन में चलती रहती है, ठीक है। लेकिन विदेशों में ऐसा नहीं होता। <laughs> वो बच्चों के डेवलपमेंट पे पूरा ध्यान देते हैं वहां के माता पिता के। नहीं, बच्चे को पहाड़ों में घुमाने लेके जाना है, बच्चे को समुद्र तट दिखाना है, बच्चे को रेगिस्तान दिखाना है, अलग अलग चीजें देखेगा, घूमेगा फिरेगा तो जीवन का अनुभव मिलेगा। अरे काका बाबा से दो झापड़ खा के अनुभव मिल जाता है, क्या घूमना फिरना। <laughs> ठीक है। He and I stood together in the surf. Surf का मतलब जो झाग या फेन था, हम उसमें साथ खड़े थे। आई हंग, हंग का मतलब होता है लटकना, मैं लटका हुआ था किस पे? ऑन हिम, यानी मैं उनको कसकर पकड़ा हुआ था, उनके ऊपर लटका हुआ था। यट फिर भी द वेव्स, जो लहरें थी, नॉक्ड मी डाउन, उन लहरों ने मुझे नीचे गिरा दिया। भाई एक छोटी सी बात है, एक छोटा बच्चा है तीन चार साल का, उसकी पकड़ में कितना की दम होगा यार। अगर वो अपने पिताजी की गर्दन पे भी लमुचा हुआ है, <laughs> है लटका हुआ है, तो कित, उसकी पकड़ में कितना दम मान सकते हो आप। अगर तेज समुद्र की लहर आई है तो, तो ठीक है, वो हैंडल ही नहीं कर पाएगा, उसके हाथों में इतना दम थोड़ी है कि वो उस लहर के फोर्स को सहन कर सके। तो वो बोले कि भाई मैं पटका, मैं लटका हुआ तो था बहुत अच्छे से, लेकिन वो आई लहर और उसने मुझे नीचे धम करके पटक दिया, नॉक्ड मी डाउन, नीचे गिरा दिया। एंड स्वेप्ट ओवर मी, और मेरे ऊपर से होते हुए गुजर गया। I was buried, buried का मतलब वैसा होता है दफन, दफन हो जाना, दफन होना, गड़ जाना बोलते हैं। तो मैं डूब गया, मैं गड़ गया, किसमें? बीनीथ द वाटर, उस पानी के नीचे। माय ब्रेथ वॉज गॉन, और मेरी सांस जा चुकी थी। सांस जाने का मतलब यहां पर यह नहीं है कि वह मर गया था, मरा नहीं था। सांस जाने का मतलब है ये होता है, ठीक है, कि सांस ही नहीं आई मुझे, मैं सांस ले नहीं पाया, ठीक है। I was frightened it, मैं बहुत ही ज्यादा डरा हुआ था। फादर लाफ्ड, मेरे पिताजी हंसे। But there was terror in my heart at the At the overpowering force of the waves. लेकिन मेरे पिताजी ये देख करके बड़ा हंसे, हाँ गिर गया गिर गया, मजा आया, ठीक है। मेरे पिताजी ने फेंक दिया था मेरे को एक बार तालाब में, कि तैरना सीखना ही ले, सीखो। <laughs> उन्हें पता ज़्यादा नहीं था, मैं मेरी खुद की हाइट उस समय कम थी, आयु भी कम थी, तो मेरे पिताजी बोले तैरना सीखेगा? मैं कहा हाँ। उठाए ले सीख। <laughs> सीधी सी बात है, किसी को साइकिल चलाना सीखना है साइकिल पे बैठना पड़ेगा, किसी को कार चलाना सीखना है ड्राइविंग सीट पर बैठना पड़ेगा, किसी को तैरना सीखना है तो उसे क्या करना पड़ेगा, पानी में उतरना पड़ेगा बाबू। बिना पानी में उतरे तो तैरना नहीं आएगा। या तो फिर आप भी ज़्यादा पढ़े लिखे बन जाओ, घर बैठो, किताब ले आओ, सौ दो सौ रुपये की किताब आएगी, तैरा कैसे जाता है, गाड़ी चलाना कार चलाना सीखे मात्र तीन घंटे में। अब लोग बाग वो किताबें लाए हैं, घर पे बैठे हैं, घर पे पढ़ रहे हैं और बोल रहे हैं सर गाड़ी चलाना आ नहीं रहा है, पिछली बार चलाया था उड़ा दिया था किसी को हमने <laughs> और उसके बाद वापस आते टाइम खंबे में ठोक दी गाड़ी कार को। तो भैया किताबें पढ़ के चीजें नहीं सीखी जाती, एक्चुअल ग्राउंड पे खड़े होकर सीखी जाती हैं। तो यहां पर भी यही है पिताजी का, ठीक है, कि यहां पर पिताजी को तो ये देख करके बड़ी जोर से हंसी आई, <laughs> लेकिन एक डर था जो मेरे दिल में हमेशा के लिए बैठ गया। और डर किससे? ओवर पावरिंग, यानी कि मेरी शक्ति को हरा करके अपनी शक्ति का आधिपत्य स्थापित करने वाला जो फोर्स था, जो बल था, जो ताकत था उन लहरों का। तो उन लहरों का, लहरों की जो ताकत थी, जो शक्ति थी, उसके प्रति, उसके विरुद्ध मन में मेरे एक डर हमेशा के लिए बैठ गया तीन चार साल की उम्र में, ठीक है। My introduction to the YMCA swimming pool revived unpleasant memories and stirred childish fears. और मेरा जो पहला परिचय हुआ जब मैं पहली बार वहां गया, जब मैं YMCA pool पर गया पहली बार, तब मेरा जो परिचय हुआ उसने क्या किया स्विमिंग पूल पर, उसने जहां जैसे ही मैंने पानी देखा रिवाइव हो गया। क्या रिवाइव हो गया, क्या पुनर्जीवित हो गया? अनप्लेजेंट मेमोरीज, मेरी दुखद यादें जो थी, और स्टिर्ड, मैं मतलब कांपने लगा, डरने लगा, स्टिर होने लगा। चाइल्डिश यानी कि बचपन का जो मेरा डर था उसे याद करके मैं कपकपाने लगा, मैं डरने लगा जैसे ही मैंने पानी को देखा है, ठीक है क्या। But in a little while I gathered confidence, लेकिन थोड़ी ही देर में मैंने कॉन्फिडेंस, अपने साहस को, अपने आत्मविश्वास को इकट्ठा किया। I paddled with my new water wings, और मैं अपने नए वाटर विंग, वाटर विंग बताया था ना अभी, जो भुजाओं पे पहने जाते हैं, हैं बाजुओं पे जो पहने जाते हैं गुब्बारा फुला करके ताकि बच्चा डूबे नहीं। मैंने अपने नए वाटर विंग्स के साथ आई पेडल्ड, पेडल्ड मतलब मैंने पैरों से तैराकी करना शुरू किया।
वॉचिंग द अदर बॉयज, दूसरे लड़कों को देख रहा था, and trying to learn by aping them. Aping का मतलब होता है नकल करना, जैसे वो कर रहे थे वैसे नकल कर रहा था। नकल करके मैं क्या कर रहा था, तैरने का प्रयास कर रहा था, तैराकी सीखने की कोशिश कर रहा था। बोलो हाँ कि ना। I did this 2 और 3 टाइम्स, और मैंने इस चीज को 2 या 3 बार किया। नो डिफरेंट डेज, और सॉरी नो नहीं है, ऑन है, ऑन डिफरेंट डेज, अलग अलग दिनों पर मैं गया और 2-3 बार वहाँ जाकर के मैंने तैरने का प्रयास किया। अपने वाटर विंग्स पहन लेता, दूसरे ऐसे ऐसे हाथ चला रहे हैं, मैं भी चलाता, पैर चला रहे, पैर चलाता, कोई यूँ तैर रहा है तो मैं भी यूँ तैर लेता। मतलब बचपन अपन नॉर्मली क्या है, सारी चीजें अपन किस चीज से सीखते हैं, एपिंग से। एपिंग मतलब नकल करके। आप देख, दूसरों को करते हुए देखोगे, आप भी करोगे, फिर जो होगा वो होगा, ठीक है, सीधी सी बात है। And was just beginning to feel the ease, और मैंने बस थोड़ा सा ईज यानी कि थोड़ा सा अच्छा, थोड़ा सा इजी, कूल, हाँ ठीक है, पानी का डर थोड़ा थोड़ा कम हो रहा है, इतना ज्यादा डर लग नहीं रहा पानी से। मैंने थोड़ा सा ईज महसूस करना शुरू किया ही था इन द वाटर, पानी में, when the misadventure happened, और उसी समय में एक मिस एडवेंचर हो गया, दुर्घटना हो गई। I went to the pool, मैं उस पूल पे गया, where no one else was there, जब वहाँ कोई भी नहीं था। द प्लेस वाज क्वाइट, और वो जगह बिल्कुल शांत थी। द वाटर वाज स्टिल, जल जो है बिल्कुल स्थिर था, शांत था। And the tiled bottom was as white and clean as a bath tub, और वहाँ पर जो बॉटम था, बॉटम यानी कि उस समुद्र तल का जो, सॉरी, उस स्विमिंग पूल का जो तल था, लास्ट जो जहाँ पे टाइल्स लगी हुई होती है, वो बिल्कुल साफ था, बिल्कुल स्वच्छ था और सफेद था, जैसे कि किसी बाथ टब का देखा जा सकता है। मुझे नहीं पता आप में से कितने बच्चे बाथ टब जानते हैं कि नहीं जानते। एक बड़ा सा टब होता है, ठीक है, उसके अंदर आप घुटने मोड़ करके आराम से लेट सकते हैं, ठीक है, घुटने मोड़ करके आप आराम से लेट जाइए और उसमें स्नान करते रहिए, पड़े रहो उसके अंदर। <laughs> सर्दी गर्मियों का टाइम चल रहा है, सर्दियों में भी लोग पड़े रहते हैं, लेकिन गर्म पानी करके थकान उतर जाती है, ऐसा मानते हैं ना। तो बाथ टब ऐसा ही होता है, आराम से उसको थोड़ा सा मतलब बड़ा सा होता है, 5-6 फीट का आदमी आराम से उसमें फिट हो जाता है। पूरा लंबे पैर तो लंबे नहीं होते, पैर फोल्ड करके ही होता है, ठीक है, 4-1 फीट का होता है वो। तो उसमें आप आराम से जाकर के लेट जाओ, बैठे रहो, पड़े रहो उसमें, कोई दिक्कत नहीं, आराम से नहाओ। आई वॉज टिमिड, मैं बहुत ही डरा हुआ था, अबाउट गोइंग इन अलोन, अंदर अकेला जाने में। So I sat on the side of the pool to wait for other. तो यहाँ पर मैं क्या हुआ कि पहुँच तो गया, लेकिन मैं, मेरे अलावा उस स्विमिंग पूल में वहाँ और कोई नहीं था, मैं अकेला था। अब मुझे लगा कि यार मैं अंदर चला जाऊँ क्या, पानी में उतर जाऊँ क्या तैरने के लिए, लेकिन मैं इतना डरा हुआ था, इतना टिमिड था कि मेरे, मेरी हिम्मत ही नहीं हुई कि यार मैं अकेला जाकर के तैराकी कर लूँ।
राइट। <coughs> जैसे आपने देखा होगा बचपन में जब आपने साइकिल चलानी सीखी होगी तो आप अपने किसी दोस्त का वेट करते होंगे कि यार वो आएगा तब चलाऊंगा। साइकिल खड़ी है, आप खड़े हो, लेकिन ये नहीं है कि भाई आप साइकिल चलाने निकल जाओ, नहीं नहीं, उसको आने दो। भले ही आपको थोड़ी बहुत साइकिल चलानी उस समय आ गई होगी, लेकिन फिर भी आपको किसी ना किसी का इंतजार रहता होगा, कोई आएगा साइकिल पीछे से पकड़ेगा चलाएगा तो हम चला लेंगे, ठीक है। तो वही चीज इसके साथ भी है कि थोड़ा सा डरा हुआ महसूस कर रहा था मैं, बहुत ही डरा हुआ था अंदर अकेले जाने में। So I sat on the side of the pool, यानी मैं स्विमिंग पूल के एक तरफ बैठ गया, टू वेट फॉर अदर्स, और क्या करने लगा, दूसरों की प्रतीक्षा करने लगा, दूसरों का इंतजार करने लगा। I had not been there long when in came a big brushers. चलो यहां तक का याद रखते हैं, ओके। इसके आगे की चर्चा आप कल करेंगे, कल मतलब मंडे को करेंगे, ठीक है गाइस। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। ज्यादातर बच्चे जो है वो यही कर रहे हैं कि सर अब छोड़ दो, काफी देर हो गई और ये सब। मैं भी समझता हूँ मेरी लास्ट क्लास है मेरी भी, लेकिन एक चीज़ समझो आप भी कि मेरे ऊपर भी एक आप लोगों के प्रति एक जिम्मेदारी है मेरी कि मुझे टाइम पे आपका कोर्स भी कंप्लीट करना है, प्रैक्टिस भी करानी है, बहुत सारी चीज़ें मेरे दिमाग में हैं, मेरी प्लानिंग में सम्मिलित हैं जो सारी चीज़ें करनी है। तो उसके लिए आप लोगों को अब थोड़ा सा मेरा सहयोग करना शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि एक महीना हमें साथ में हो गया है, हम एक दूसरे के नेचर से काफ़ी अच्छे से वाकिफ़ हो गए हैं। अब थोड़ा सा आपको साहस रखना पड़ेगा, हिम्मत रखनी पड़ेगी। मंडे से क्लास थोड़ी सी हम लंबी करेंगे और, ठीक है, मतलब 9:30 तो नहीं कूदेंगे, लेकिन हाँ ठीक है, थोड़ा सा और टाइम, ये आधा घंटा 35 मिनट 40 मिनट से थोड़ा और आगे हम लोग बढ़ेंगे ताकि टाइम से हमारा कोर्स भी कंप्लीट हो सके। जिसने अभी तक लाइक नहीं किया है प्लीज़ एक बार लाइक करके जाना लेक्चर को, और मंडे तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Till that take care of yourself, bye bye, I will see you soon, I will see you on Monday. Till that take care of yourself, bye.